हाय, मैं Dr Nagendra thalor. आज के इस वीडियो में Heart attack के unexpected ट्रिगर के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले है cold weather. Cold weather में जो कोरोनरी वेजल्स रहती हैं वो नैरो हो जाती हैं। Next is air pollution and car exhaust. Because of air pollution the coronary arteries may blocked and cause heart attack. Common cold और flu, common cold और flu में इन्फ्लामेशन पूरी बॉडी में इंक्रीज हो जाता है और वो वेजल्स को डैमेज करता है। Next is bronchial asthma. जो पेशेंट क्रोनिक अस्थमेटिक रहते हैं उनको भी सांस की दिक्कत है, चेस्ट पेन होता रहता है और ओवरऑल बॉडी में इन्फ्लामेशन रहता है जो कि हार्ट को और ब्लड वेजल्स को डैमेज करता है। Next is alcohol. Heavy drinking करते हैं तो वो भी Heart attack का एक कारण रहता है। Coffee, यदि पूरे दिन में एक से दो कप Coffee लेते हैं तो ठीक है, लेकिन बहुत ज़्यादा Coffee लेते हैं तो वो अपने के जो हार्ट रेट है और बीपी है उनको बढ़ाती है। Next is migraine. कुछ पेशेंट्स रहते हैं जिनको कंटिन्यूस हेडेक होता रहता है, Migraine की दिक्कत रहती है, तो Migraine का हेडेक होने से पहले उनको ओरा होता है और वो ओरा के अंदर कई बार Heart attack भी हो सकता है। Next is big heavy meal. यानी कुछ लोग होते हैं जो एक साथ ही बहुत ज़्यादा हैवी खाना और एक्सेस में खा लेते हैं, तो उस खाने के बाद में क्या स्ट्रेस हार्मोन कुछ नॉर एड्रेनलिन रिलीज होते हैं जो एकदम से बीपी और हार्ट रेट को बढ़ाते हैं। Next is strong emotions. यदि कई बार क्या है अपने कोई रिलेटिव है जो एक्सपायर हो गया, या अपन स्ट्रेस में है, टेंशन में है, या फिर अपने को एकदम से खुशी मिली, कोई अच्छी खबर सुनने को मिली, तो वो दोनों ही कंडीशन भी डेंजर हैं। नेक्स्ट is sudden और Intense exercise. कई बार अपन बहुत ज़्यादा हार्ड एक्सरसाइज करते हैं, तो यदि जब भी अपन यदि गुस्से में हो, एंगर में हो, स्ट्रेस में हो, तो उस टाइम पे अपने को ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं करनी। Early morning getting out from the bed. सुबह जब अपन उठते हैं तो उस टाइम Heart attack के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। सुबह के छः बजे से लेकर दोपहर तक Heart attack के चांस ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि सुबह के टाइम पे शरीर में बहुत सारे हार्मोन रहते हैं जो अपने पीक पे रहते हैं, जैसे कोर्टिसोल है, एड्रेनलिन है, तो वो सारे हार्मोन हैं जो हार्ट रेट है, बीपी है, इनको बढ़ाते हैं, ब्लड वेसल्स को नैरो करते हैं। और मॉर्निंग के टाइम पे जो ब्लड में प्लेटलेट रहते हैं उनकी आपस में जो स्टिकीनेस रहती है वो ज़्यादा रहती है, तो वो वाल से ब्लड से चिपक के क्लोट बना देती हैं। नेक्स्ट है Sports और spectator. नेक्स्ट कॉज है वो है Disaster. Disaster में जैसे नेचुरल हो या फिर कोई man-made हो। नेचुरल जैसे कोई अर्थक्वेक आ गया या जैसे टेररिस्ट अटैक है, तो इन जो नेचुरल डिजास्टर्स के बाद में भी Heart attack के चांस बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट है lack of sleep. कई स्टडी में ऐसा देखा है कि जो लोग लेस देन सिक्स आवर्स होते हैं उनमें Heart attack के चांस ज़्यादा रहते हैं, बजाय उन लोगों के जो छः से आठ घंटे की प्रॉपर स्लीप लेते हैं। नेक्स्ट है Sex.
Sex एक तरह से फिजिकल एक्टिविटी है और Sex में एक्साइटमेंट के टाइम पे अपना जो ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम है वो स्टिमुलेट होता है, जिसके कारण हार्ट रेट बढ़ जाती है, बीपी बढ़ जाता है और कुछ अरिथमिया भी हो सकते हैं। तो ये कुछ ट्रिगर्स हैं जो कि Heart attack को बढ़ा सकते हैं।